आपका स्वागत अच के से वुड़ों में, अगर आप Facebook का इस्तमाल करते हैं और आप Facebook पे बहुत सारी चीजह सर्च करते रहते हैं, जैसे कि किसी का नाम या अपने किसी फ्रेंट का अकाउंट या भी किसी का भी अकाउंट या आप कोई page या कुछ भी आप सर्च करते रहते ह चाहते हैं कि आपका जो Facebook search history है उसे आप किसी तरह से डिलीट कर दें लेकिन आपको यह नहीं पता है कि Facebook search history कैसे delete किया जाता है और क्यासे निकाला जाता है फिर आपके चिंता बिल्कुल भी नहीं करना है आज के इस वीडियो में हम आपको यहीं बताने वाले हैं कि आपके इस प्रकार से आप अपने Facebook अकाउंट पे आपने जो भी सर्च किया हुआ है वो आपके इस प्रकार से निकाल सकते हैं और उसे ड लिए हूं तो सबसे पहले अपने सर सिष्ट्री को डिलिट करने के लिए आपको अपना Facebook अपन कर लेना है Facebook अपको अपन करने के बाद आपको यहां पर सबसे उपर में राइट साट कॉर्णर में अपना डीपी दिखेगा या फिर आपको तीन लखीरे दिखेंगी आपको इसके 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 होगा आपको सिंपिल इसके उपर टैप करना है इसके उपर टैप करने के बाद आपका प्रफाइल का जो सेटिंग्स है वो खुल जाता है और आपके प्रफाइल के सेटिंग्स के खुलने के बाद आपको यहां पर एक ओप्शन ढूंड लेना है जिसका नाम है एक्टिविट अपके आजाता है और इस पेज में जहां पर आपको track लिखा ऀए उसके नीचे में जहां पर blue जाएगे उनका लिष्ट यहां पर आपको नजरावने लगेगा तो उसके बाद आपको जो भी एक सर्षिट्री डिलीट करना है आप उस हिस्ट्री को डिलीट करने के लिए उस हिस्ट्री के बगल में आपको एक त्री डॉट का ओप्शन दिख रहा होगा आपको उसे बिले इसके बिले इसके बाद करना है आप जैसे इसके बाद करेंगे वैसे आपके समय एक पॉपर में आएगा जहां पर आप से एक कनफरमेशन मांगा जा रहा है और आपको बोला जा रहा है कि अगर आप इस हिस्ट्री को डिलीट कर देते हैं तो फिर आप इस हिस्ट्री को 12 र वो डिलीट हो जाता है और इस प्रकार से आप इस समझ गहूंगे कि आप कैसे फेस्बुक पर अपने सर्शिष्ट्री को आप किस तरह से डिलीट कर सकते हैं तो चलिए आज किस उडियो को रखते हैं बसे ही तक मिलते हैं आप से अगले उडियो में